हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्रप्रदेश के पूर्व डी जी पी और वरतमान में रासवा सांसत ब्रिजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार विवाद हुआ लेकिन आप पोलिस के सरवुच पत पर उत्रप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ किस ते जो उसी थानाशेत में पढ़ता है और वो करतिवारी के सूटर थे सतर कसी के दसक में जितने बड़े मर्डर हुए साधू सिंग मगनु सिंग करते थे यह उनका गुर्गा था इसको बदमासी कबड़ा सौक था तो एक बड़े गाइंग लीडर मिल गए उसमें था उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को थाकुर मुक्तार से जुड़ा हुआ है तो यह जब वहां मर्डर हो गया उसके बतीजों न किया तो 10 अक्टूबर 85 को मकनु सिंग को रंपत सिंग के बेटों ने जिसमें में था त्रिभून सिंग और उधर ब्रिजेश सिंग उसके बाप का मर्डर हुआ था धौरारा में एक साहब सिंग होते थे इन सब लोगों ने मिल करके मकनु सिंग का मर्डर कर दिया जो में गुरू था मुक्तार अंसारी का और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला इसका नाम तो नहीं आया लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था दो जनवरी 86 को थाना साइद पूर छेतन में जब इसने दो भाई बिरंदर सिंग बेडा और डक्टर राम बिलाज सिंग जो रंपस सिंग के बेटे थे उनको मार दिया फिर मुक्तार ने इनका बेट मुक्तार का वह अपना अफजाल अंसारी बिधायक बन चुका था उसके प्रयास से ये जेल से आगे हस्पिटल में उनके पत्नी को बच्चा हुआ था सुबह सुबह एक घाड़ी पहुंचती अमबेस्टर उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है और साहब सिंग ले गया धानापूर वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनु गैंग समाथ हुआ तो उसकी गैंग की कमान समहा ली मुक्तार अंसारी ने उधर ब्रिजेस और त्रिवन मिल गए थे इन दोनों के गैंगवार में दरजन नहीं हंडर्स में लोग मरें तो इस त मुक्तार अंसारी की सुरुआत हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बदमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वह 85 में बिधायक बन गया कमरिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में ये गय जैसर राम मुक्तार चाता था गाजिपूर सदर से चुनाओ लड़ना मनवर कासीराम जो जाते थे सबी दी सिडीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाज़ीपूर में वही लुकते थे तमाम जो बड़े-बड़े नेता थे बाम सेफ के मुकतार अफजाल न नाम मुनीब दलित उनको जनरल सीट्रेट टिकट दिया कि 20 नॉम्बर 93 को सुबस चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 29 की रात में 11 बजे विसुनात राम मुनीब दलित घर चे निकले और दो गाड़ियां आती है मोटरसाइक लिए और अतला अतला गोली मारती है मारते देखे लिए मुक्तार अंसारी ने मरवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो चाता था मुझे जितना अरालत में तो एलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई एलेक्शन हुआ तो कासिराम जी ने टिकट दिया कालासनात यादों को और पहुचे किसा मुक्तरवा मार देगा उस चुनावल यह आतंग था कि टिकट मिला स्योवर जीतना था और कैलासनात यादों ने हिम्मत नहीं की लड़ने की और उसने तो यहां तक किया जो एसपी गाजीपूर में उसके अंसार काम नहीं करते थे मुक्तार रहने नहीं देत चार मा बिरंदर कुमार 28 दिन अभिनास चंद्रा दो मा अखिल कुमार आजकल एडी जी हैं एक मा राजे सिरवास्तों 11 दिन इन रवींदर तीन मा तरुन गावा तीन मा इनके सिरवास्तों 5 मा 15 दिन डाक्टर पितिंदर सिंग सात मा ब्रिजराज 5 महीना 6 दिन सुभास इस दिन वीके गर्ग 4 महीना 2 दिन वैभो कृष्णा 2 दिन दो महीना 8 दिन आनंद कुलकरणडी 2 महीना 10 दिन रविसंकर शभी एक महीना 2 दिन और जस्वेर सिंग एक दिन तो मुक्तार ने ये किया अगर उसके अमसार कोई एस पी नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था और उनको रखता तो जिसके अमसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराद और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूं कि पोलिटिकल के इलामा जो इसने भरती कराए जो फूलिस फोर्स को क्रिम बनाने में पुर्वांचल के पुलिस कर्मियों का बड़ा रोल रहा और उसमें क्योल सिपाई नहीं आई पेस आपसा तक सामिल थे दो घटनाई बताना चाहूंगा दो हजार चार में मैं आजिला नाटर होता था संसधी चुनाव हुआ और आजिला नाटर ही नोडर अफसर हो हुआ गाजीपुर में चुनाव होता था मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए जैसे सुबह चुनाव हुआ महमदाबाद इसका जो अपना में कस्भा है एक बियार थे बीजे पी के औरकर उनको एक सैंताली से धरड़ा धर गोली मारी दहसत हो जाए तमंचस मार सकते थे एक के सैंताली से फिर दिन में करीव एक वजे मैं बैठा कंट्रोल रूम में देख रहा था वहां पर एक अवलेस राय थे मरुसिनहा जी के गाउं के असपास के उनको एक सैंताली से मार दिया दस्यों बूत पर बाहर एक सैंताली स्वाय दना दन इसके जितने गुर्गय अपना काम कर चुका था और यह 2004 में यह सांसद मनगे मैंने रेकमंट किया था यह गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मान कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी तो इस तरह से दूसरा कहना चाहूंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हुआ मैं आजी लान ओड पर था डी जी आफिस में बड़ा किनारे वाल अपद माना जाता है लेकिन मुझे भी मालूम होता रहता था सेलंदर सिंग थे इसका नंबर सर्वलांस पर था और यह 2004 की बात है जनवरी इसने लाइट मेशिन गन मंगवाई और जिससे कि क्रशनारनंद राय को 500 मीटर मुझे दोज का भांजा था उना से राश्टी राइफल से लाइट मेशिन गन लेकर भाग आया और सलेंदर सिंग ने लाइट मेशिन गन और धेर सारे कार्थू पगट नी पोटा होता था जमानी अटल विहारी बाच पे यह ने बनवाया था जिसको मन मोहन सिंग सरकार आत जी जिलान ओडर थे एक डीजी को उसको इतना प्रताडित किया गया डिप्टी एसपी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस दिफा दे दिया अब चुंकि पोटागम गदमा कायम हो चुका था प्रेजिक्यूशन के लिए सासन में आया मानी मुलाहिम सिंग जीने परमीशन नहीं दिया मुननर यादो और बावुल यादो को दद्दस साल के सज़ा होती है सारी प्लिटिकल पार्टी चाहिए वो अखले शादव हों शिपाले आदव हों या आने जो दल हों कॉंग्रेस के निता हों वो सब जो है वो कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पुलिस अद्कारी रहे हैं यूपी स्टीएफ के आप चीफ रहे हैं हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरादी हैं उसे आपने तो आप मुक्तार अंसारी की मौत का कारण क्या मानते हैं मौत का कारण आलड़ी कई डाक्टरों के पैनल से जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मुक कर लिये हूं और किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूद ही मेस्टर इंक्वारी ओडर है यह जो पार्टियां यही तो लाभानुईत होती थी बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको जोगी आदितनास लाए समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही लेकिन अखले स्यादों कांग्रेस नहीं देखेंगे तृष्णा रंदाज की पतनी पर क्या भी था जो इसने धरजनों माडर किया पुलिस वालों का माडर किया उनके परिवार का भीयत है तो केवल एक ओट बायंग के राजनीत के लिए प्रभाविद करने के लिए यह पा से जो ओट बैंग के सौधागर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है जिसने इसको इतना मजबूत बनाया और जेल में गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी अरे तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े वह भी एक संताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लीन चिट दिया कि अतिही कामाद वसरप का कोई रोल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिही के घर जाकर उसके कुत्ते से हाथ मिला रहे थे हमाने मुला मासों को पालने वाली जितने बड़े बादमास उत्रप देश के उसको समाजबादी पाला इतने नहीं चंबल के ढकायत चैव निर्भो गुजर हो ददुआ ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुआ के बाई और उसके बेटा और भाईयों को मुलायम सिंजने समाजबादी में उ जरी करते थे समाजबादी पार्डी कोश्म देते थे निर्भो गुजर इतना वह पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्डी का हीरो हूं उसका फर्मान जारी का कराते थे बूत कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी ढकायत से आज जोगी राज है चंबल समाथ हो गया जितने माफिया कुछ मारे गए कुछ जेल में हैं बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है अब आज संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराज से कमाई की अटाइ का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच टिलियन की कुनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तरप्रदेश का होगा जोगी आदितनात का होगा मैं लिवाद हमसे बात करने के लिए तो उत्तरप्रदेश पलिस के पूर्व सबसे बड़े श्रटकारी डीजीपी रहे यूपी एश्टी एफ के चीफ रहे और पूरा उस समय मुक्तार अंसारी के शुरुआती दिन से लेकर और मौत तक की किस तरह से मुक्तार अंसारी ने